दिनेश अवाना राजनीति में जाना पहचाना चेहरा है और देश की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी कांग्रेस से दिनेश अवाना लंबे अरसे से जुड़े हुए हैं। उनकी लगन और मेहनत को देखते हुए पार्टी ने अब दिनेश अवाना को आगरा और अलीगढ़ मंडल का प्रभारी बनाया है। नई जिम्मेदारियाँ और सूबे की राजनीति को लेकर उन्होंने हमसे विस्तार से बात की।
देखिए, मैं छात्र राजनीति से जुड़ा हुआ हूँ। मैंने 2001 में एनएसयूआई की सदस्यता ली और उसके बाद में मैं नोएडा डिग्री कॉलेज, नोएडा में एकमात्र डिग्री कॉलेज है, मैं उसका छात्र संघ का चुनाव में लड़ा और वहाँ मैंने छात्रों की समस्याओं के समाधान के लिए दिन प्रतिदिन आंदोलन और धरना प्रदर्शन, जो बच्चों की जो समस्या है उनके समाधान के लिए हम लोगों ने संघर्ष किया। उसी को देखते हुए पार्टी ने मुझे उत्तर प्रदेश एनएसयूआई का उत्तर उपाध्यक्ष बनाया, जिससे कि मैं पूरे अपने मंडल और पूरे उत्तर प्रदेश में मैंने तमाम कॉलेजों में जा जाकर, यूनिवर्सिटियों में जा जाकर जो हम लोगों ने धरना प्रदर्शन छात्र हित के लिए जितना भी हम लोग संघर्ष कर सकते हैं, पूरी मजबूती के साथ हम लोगों ने अपनी टीम के साथ में संघर्ष किया। और जो गरीब के जो बच्चे हैं, मजदूर जो बच्चे हैं, मजदूरों के जो बच्चे हैं, जो फीस देने में असमर्थ हैं, इस तरीके के जो कमज़ोर हालात के जो बच्चे, परिवार के जो बच्चे हैं, उनकी मदद हम लोगों ने की है। और मैं इसको अपना एक सौभाग्य समझता हूँ कि मैंने स्टूडेंट राजनीति करते हुए इस युवा स्टूडेंटों की मदद की और मुझे कहीं ना कहीं इस चीज़ को लेकर के खुशी मिलती है। इसके बाद में मैं उत्तर प्रदेश युवा कांग्रेस का प्रदेश का महामंत्री रहा। फिर मैं इलेक्, इलेक्शन भी हम लोगों के पार्टी ने किए तो उसमें भी हम लोगों ने भागीदारी ली। उसके बाद में फिर हम लोग क्षेत्रीय चुनावों में आए, जिला पंचायत का मैं चुनाव लड़ा हूँ नोएडा से, वार्ड नंबर आठ से। और इनको देखते हुए भी पिछली जो प्रदेश की जो कमेटी थी उसमें मुझे उत्तर प्रदेश का विधि और मानव अधिकार का जो है विभाग का जो प्रदेश का संयोजक नियुक्त किया गया था, जिसमें हमने कानूनी जो भी प्रदेश में जितने भी पार्टी के कार्यकर्ता थे, जितने भी जो लोग थे जिनको लॉयर मुहैया नहीं होते थे, उन सबको हमने अपनी तरफ से उनके हम लोगों ने केसेज लड़े और लोगों की समस्याओं का समाधान करने का हम लोगों ने पूरा पूरी मजबूती के साथ काम किया है और पार्टी को मजबूत करने का हम लोग काम करते आ रहे हैं।
अभी मैं कांग्रेस पार्टी की तरफ से एआईसीसी मेंबर हूँ, ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी का सदस्य मैं हूँ और मुझे आदरणीय राहुल जी, प्रियंका जी और इन सब की तरफ से जो भी हम लोगों को आदरणीय हमारे प्रदेश अध्यक्ष है श्री अजय कुमार लल्लू जी, इनकी तरफ से जो भी हम लोगों को पार्टी की जिम्मेदारी दी जाती है उसको हम लोग पूरी मजबूती के साथ अपने पार्टी नेतृत्व की आवाज़ को जन जन तक तक गांव के ब्लॉक स्तर तक ले जाने का हम लोग काम करते हैं। अभी मुझे अलीगढ़ और आगरा मंडल का प्रभारी नियुक्त किया गया है पार्टी की तरफ से और मेरा पूरा प्रयास ये रहेगा कि मैं वहाँ पर उन ज़िलों में मैं जा कर के युवाओं को निकाल के लाऊं, जो प्रतिभाएं हैं उनको खोज करके लाऊं और जो संघर्षशील लोग हैं, जो हमारे साथी हैं, जिन्होंने अपने अपने ज़िलों में संघर्ष किया है, युवाओं की, किसानों की, युवाओं की, किसानों की, मजदूरों की लड़ाई लड़ी है, किसानों की लड़ाई लड़ी है, ऐसे ऐसे नए चेहरों को, ऐसे ऐसे लोगों को हम निकाल करके लाएं और अपने पार्टी जो हाई कमान जो नेतृत्व है उसके सामने उनकी उनकी बात रखेंगे और उनको पार्टी से जोड़ने का हम पूरी मजबूती के साथ काम करेंगे। ये दौरा लगभग अभी हम लोगों का नई साल, अभी एक दो दिन में हम इसको शुरू करने वाले हैं और क्योंकि कल परसों हमारा, कल अभी हमारे लोगों का पार्टी का स्थापना दिवस था, लखनऊ में आयोजित किया गया। हमारी पार्टी की महामंत्री और प्रदेश की प्रभारी आदरणीय प्रियंका गांधी जी वहाँ पर थी। उन्होंने युवाओं को संबोधित किया, प्रदेश के कांग्रेस जनों को संबोधित किया और उन्होंने पार्टी के नौजवानों में जो ऊर्जा फूकने का जो काम किया है, पूरे प्रदेश का युवा आज खड़ा हो चुका है और कांग्रेस पार्टी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर संघर्ष के लिए तैयार है। और आदरणीय प्रियंका जी का एक एक इशारा कार्यकर्ताओं को मिल जाए तो वो संघर्ष के लिए जो ऊपर से हम लोगों को जो भी पार्टी की नीतियाँ मिलती है उसको हम जन जन तक पहुंचाने का काम करते हैं। और अब हम लोग ब्लॉक स्तर तक पहुँच चुके हैं। पार्टी बहुत मजबूत स्थिति में है। प्रियंका जी के आने से कार्यकर्ता उत्साहित है। जी बिल्कुल, अभी हम वहाँ के युवाओं से, वहाँ के नौजवानों के साथ बैठेंगे, चर्चा करेंगे और उनकी जो वहाँ की क्षेत्रवाइज जो भी महत्वपूर्ण जो समस्याएं होगी उनके लिए हम लोग शासन प्रशासन को अवगत कराएंगे, आंदोलन करेंगे, अपनी आवाज़ उठाने का काम करेंगे। वहाँ के युवाओं को और वहाँ के लोगों की जो भी समस्या है उसको, उसको, उसके उसके लिए संघर्ष जारी करेंगे, संघर्ष करेंगे और संघर्ष करते हुए उन लोगों की जो भी समस्याएं हैं उनका समाधान कराने का हम लोग पूरा काम करेंगे।
देखिए, आज जो सरकारें जो आज हैं, प्रदेश की सरकार हो या केंद्र की सरकार हो, आज सिर्फ जुमलेबाजी जो है चल रही है देश में और नए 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 जुमले छोड़े जाते हैं। ये मैं पूछना चाहता हूँ कि नोटबंदी से क्या फ़ायदा हुआ? आज तक आज सरकार को ये मालूम नहीं है कि हमारे पास कितना पैसा आया है, कितना जमा हुआ है, कितना वो काले धन की बात करते थे, इतने दिन हो गए हैं, कहाँ है काला धन? यदि काला धन था तो आप उन लोगों की सूची क्यों नहीं जारी कर रहे हैं? किसके पास काला धन है? यही आज तक समझ में नहीं आया। और जो जो गरीब और किसान और मजदूर था वो बैंकों की लाइन में आपने खड़ा कर दिया, आखिरकार उन लोगों को क्या फ़ायदा हुआ? जो लोग उस समय जो अपनी फीस जमा नहीं कर पाए थे, अपनी दवाएँ जो हॉस्पिटल से नहीं खरीद पाए थे, अपने बच्चों की जो पढ़ाई की सामग्रियाँ नहीं खरीद पाए थे, बहुत बहनों की शादियाँ तक जो है नोटबंदी में टूटी हैं, छूटी हैं, तो उनका जिम्मेदार कौन है? उनका जिम्मेदार इस तरीके के जो सरकार है उनको, उसको जो भी डिसीजन ले वो जनहित के डिसीजन ले, जिससे कि हमारे देश की, हमारे क्षेत्र की जनता को कोई दिक्कत ना हो। आप नोटबंदी करने की बात करते हैं तो नोटबंदी से एकदम क्या क्या अब आतंकवाद ख़त्म हो गया? क्या जो आतंकवादियों को फंडिंग होती है क्या वो बंद हो गई? ये सब मेरे हिसाब से तो जो ये डिसीजन थे ये बिल्कुल जन विरोधी डिसीजन थे। इनका इनका खामियाजा लोग भुगत रहे हैं और ये हम लोग तो क्या पूरा प्रदेश और देश इस चीज़ को कहता कि नोटबंदी एक तानाशाही एक फैसला था और ये तानाशाही पे अपने अड़े हुए हैं और ये अब कुछ भी करें उसका जनता को बहुत नुकसान हुआ। देखिए, जब आप कोई भी इस तरीके के डिसीजन लेते हैं तो उसकी पहले जो विपक्षी पार्टियाँ हैं उनके साथ आप चर्चा करें। जो आप जनता के बीच में जाने के जो आपके स्रोत हैं उनको लगाकर लोगों को समझाएँ कि इससे आपको क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे। आज आप, आपने कई जगह ये लागू किया जहाँ, तो अब अब लोग कहाँ अपने बताओ बीस पचास पचास साल पुराने दस्तावेज आदमी कहाँ से लेकर आए? तो आप लोगों को इस तरीके से जो मतलब भ्रमित कर रहे हैं, आप वोट की राजनीति जो कर रहे हैं, और जिन लोग, जो लोग आंदोलन कर रहे हैं, हमारा संविधान कहता है कि अगर कोई बात हमको अच्छी नहीं लग रही है तो उसको लेकर के हम लोग प्रोटेस्ट कर सकते हैं, हम लोग अपनी बात रख सकते हैं, आंदोलन कर सकते हैं। लेकिन अंग्रेज़ों ने भी इसी तरीके से दमनकारी नीति, गोलियाँ चलाई गई थी, मजदूरों को सताया था, किसानों पर कर लगाए थे। आज उस तरीके से जो ये करा जा रहा है देश में, ये बिल्कुल गलत है। और मैं तो ये कहता हूँ कि इसमें कुछ लोग जो इस तरीके से जो आगजनी हुई है, जो तोड़-फोड़ हुई है, ये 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 देश के लिए, देश के हित में नहीं है। आप, मैं तो उन लोगों से भी ये कहना चाहता हूँ कि जो लोग संतुष्ट नहीं है वो आंदोलन करिए, धरना प्रदर्शन करिए, लेकिन शांति के साथ करिए, क्योंकि जो सरकारी संपत्ति है वो भी हम लोगों की संपत्ति है। सरकार से नाराज़गी है, सरकार के डिसीजन से नाराज़गी है, तो उसका शांतिपूर्ण तरीके से हम लोगों को, देश की जनता को अपना जो रोष है वो प्रकट करना चाहिए। लेकिन जो सरकारें हैं उनको दमनकारी नीति नहीं अपनानी चाहिए, उनको सीधी गोलियाँ नहीं मारनी चाहिए। उन लोगों को पहले आपको सुनना चाहिए कि आखिरकार इन लोगों की समस्या क्या है, उन लोगों को बताइए। अगर उनकी समझ में नहीं आ रहा है तो वो अगर संतुष्ट नहीं है तो आपको वो डिसीजन इस तरीके के नहीं लेने चाहिए। आपने कितने डिसीजन इस तरीके के किए हैं कि जो जनविरोधी है, और हम तो इन चीज़ों को बिल्कुल गलत समझते हैं। देखिए, आप UP की कानून व्यवस्था देखो तो भरी कचहरी में जज साहब के सामने गोली मार देते हैं, वहाँ हत्याएं हो जाती हैं, पुलिस की जो चौकी और थाने हैं उनके बराबर में लूट होती है, और महिलाएं, महिलाओं की चैन झपटी जाती है, मोबाइल छीने जाते हैं, गाड़ियां चोरी हो रही है, और इस तरीके से जो भी ये मतलब कहाँ कहाँ का कानून अच्छा है, मेरी तो समझ में नहीं आ रहा। मैं तो आए दिन देखता हूँ बलात्कार हो रहे हैं, मैं तो आए दिन देखता हूँ कि दुनिया मतलब क्या क्या हो रहे हैं, जो चीज़ हम लोग बोल नहीं सकते, ये कानून व्यवस्था की बात है। आज आज हमारी जो बहन बेटियां हैं वो रोड पर सुरक्षित नहीं है, आज महिलाएं सुरक्षित नहीं हैं, आज गरीब सुरक्षित नहीं है, आज पूरे देश में एक डर का माहौल है, लोग डरे हुए हैं, लोग ये समझते हैं कि अब हम लोग निकल रहे हैं तो आगे की स्थिति में पता नहीं क्या होगा, हम लोगों के साथ क्या होगा। एक दमनकारी जो ये नीति है ये देश में बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और कानून व्यवस्था तो आप देख ही सकते हो भाई, कानून व्यवस्था तो भैया चौपट है, प्रदेश की कानून व्यवस्था सबसे चौपट है, उत्तर प्रदेश की सबसे ज़्यादा चौपट है। देखिए, हम लोगों के सामने ये ही चुनौतियां हैं कि जो आ, हम वास्तविकता को लेकर के जो आ रहे हैं, जो गांव का जो किसान है, जो गांव में अंतिम किसान जो खड़ा हुआ है, उसकी जो समस्या है उसका समाधान होना चाहिए, उसके बच्चों को रोजगार मिलना चाहिए, उसकी उसकी बेटी की शादी होनी चाहिए, उसके परिवार को भरपेट भोजन मिलना चाहिए, उसके उसके परिवार को दवा गोली का इलाज का सब चीज़ मुहैया करानी चाहिए। ये सरकार का काम है और हम वहाँ तक जाने का काम करेंगे। हम एक एक जो पीड़ित लोग हैं उनकी आवाज़ हम लोग अपने रूप में बनेंगे, माननीय प्रियंका गांधी जी तक, माननीय रा, राहुल गांधी जी तक, प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय अजय कुमार लल्लू जी तक हम लोग उस किसान की, मजदूर की आवाज़ को लेकर दिल्ली तक जाने का काम करेंगे। उसके लिए हमें उसकी समस्या के समाधान के लिए चाहे हमें जेल जाना पड़े, चाहे हम लोगों पे मुकदमे लगे, चाहे हम कुछ भी हम लोगों पे ये करें, लेकिन हम लोग पीछे हटने वाले नहीं हैं। हम लोग एक संघर्षशील पार्टी के कार्यकर्ता हैं। हम उस पार्टी के, के कार्यकर्ता हैं जिसने देश को आज़ाद कराया है। हम उस पार्टी के कार्यकर्ता हैं जिसने अंग्रेज़ों को भारत से भगाने का काम किया है। हम उस पार्टी के कार्यकर्ता हैं जिस पर जो बाहरी जो ताकतें हावी होना चाहती थी वो कभी नहीं। यहाँ पर कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता पूरी मजबूती के साथ और निस्वार्थ अपने देश की जनता की सेवा करने का काम करता है। हम लोग वो कार्यकर्ता हैं। देखिए, ये दमनकारी नीति है, ये तानाशाही नीति है। मैं अगर हमारा संविधान इसकी इजाज़त देता भैया, मतलब कोई वो देश के बड़े नेता हैं, अगर कहीं देश में कहीं कोई आ, किसी के वो घर जाना चाहते हैं, किसी पीड़ित से मुलाकात करना चाहते हैं, तो सरकार को क्या दिक्कत है? सरकार क्यों रोकती है? पुलिस क्यों रोकती है? किसके कहने पे रोकती है? ये लोग क्या राहुल जी से, सोनिया जी से डरते हैं? और डर, ये इनका डर तो सामने ही दिखाई देता है। क्यों इन लोगों ने मेरठ जब राहुल जी और प्रियंका जी जा रहे थे, क्या वो इस देश के नेता नहीं है? क्या वो अपनी जनता से जाकर मुलाकात नहीं कर सकते हैं? आप और फिर आपने धारा 144 की बात करते हो, चार लोग जा रहे थे, दो तीन लोग जा रहे थे, उसमें भी आप नहीं जाने दे रहे। कल हम लोगों ने जो लखनऊ में देखा कि आदरणीय प्रियंका जी के साथ जो धक्का मुक्की वहाँ के पुलिस प्रशासन ने जो की, वो हम लोग तो सब ये देखकर ये अचंभे में थे कि ये हो क्या रहा है, ये डराना चाह रहे हैं, ये लोगों के बीच में भय पैदा करना चाहते हैं। इस तरीके से जो ये प्रदेश की और केंद्र की जो सरकार कर रही है, ये बिल्कुल भी नहीं चलेगा। इन लोगों के जो दिन हैं वो ख़त्म हो लिए हैं। झूठ तूफान की राजनीति ज़्यादा दिन चलने वाली नहीं है। आप लोगों ने देखा है कि जनता इनके मुंह तोड़ जवाब देने को तैयार है। अभी आपने छत्तीसगढ़ देखा, इससे पहले आपने राजस्थान देखा, इससे पहले आपने हरियाणा देखा कि बाल बाल जो है बचे हैं, इससे पहले मध्य प्रदेश देखा। और आप अब इन लोगों का तो देश को, देश में आपस में लड़ाने का काम है। ये देश में लड़ाते हैं आपस में भारतीय जनता पार्टी के लोग, और कांग्रेस के लोग आपस में लोगों को जोड़ते हैं। वो सब लोगों को एक साथ लेकर चलना चाहते हैं। और ये लोग आज इतनी मतलब वो हो गई है कि मैं तो कहूँ कि आज अगर लोगों की टी शर्ट को भी उतार के देखो तो उसने भी अपनी एक जाति सूचक शब्द लिख रखा कि मैं फलानी जाति से हूँ। जबकि हमारा संविधान ये कहता है कि इस देश में जो भी लोग हैं हम सब आपस में भाई हैं, एक दूसरे के साथी हैं और इसी तरीके से इस देश की उन्नति विकास के लिए हम लोगों को संघर्ष करना है और देश को आगे बढ़ा के ले जाना है और अपने देश को विश्व के नक्शा में पहले नंबर का देश बनाने का काम यहाँ की जो हम लोग करना चाहते हैं और कांग्रेस पार्टी ने किया है।